फर्स्ट बाइट की खबरे लगतार देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं नमस्कार मैं हूँ आपके साथ प्रेंडा तलवार और आप देख रहे हैं फर्स्ट बाइट टेवी कैरोसीन के अवैद भंडारन से जुड़े हाई प्रोफाइल मामले में कारोबारी संजर कुमार अग्रवाल की जिला अदालत ने अग्रिम जमानत की याचिका को आखिर कार स्विकार कर लिया है इसके साथ यो संजर किस्तर पर पिशले कुछ समय से लटकी संभावित गिरफतारी की तलवार अब हट चुकी है गिरफतारी की अवस्ता में संजर द्वारा रेस्टिंग ऑफिसर की संतुष्टी में दो लाख रुपे का व्यक्तिगत बंद पत्र समान धनराशी की दो प्रतिव प्रस्तुत करने की अंडर्टेकिंग दाखिल करने पर रिहा कर दिया जाएगा मेरट जिले में एका एक ही मिलावटी तेल के मामले उजागर होने के बाद ये मामला बेखत संबेदन शील और हाई प्रोफाइल बन चुका है कई बड़े नाम काले तेल के खेल में काले और धूमिल हो चुके हैं पिशल दस साह से मिलावट के दम पर सफेद पोश्च बने लोगों के लिए मुखेमंत्री योगिया दितनात का कड़ा रुक उनकी नींद उडाने वाला साबित हुआ इसका सर्फ पड़ोसी जिलों में भी देखने को मिला है मुझफर नगर में केरोसीन नाले में भादिया गया जिसमें लगी आग से कई वाहन चल कर राख हो गए समझा जा सकता है कि केरोसीन से यूँ ही तो नाला लबालब नहीं हुआ होगा दिलचस बाती है कि समाज और व्यूरोक्रेट्स में खासा दबदबा रखने वाले इन चंद लोगों ने कभी सोचा भी नहीं होगा कि उन्हें ये दिन भी देखना पड़ेगा यही कारण है कि शहर की राजनीती समाज और व्यूरोकेट्स को भी इस खेल ने दो भागों में बाठ कर रख दिया है पेट्रोल पमसंचालकों का उत्पीड़ा ना रुकने पर मेरट बंद जैसी चितापनी दे डालने वाले संयुक्त ब्यापार संग को खुद अपनी इज़त बचानी भारी पड़ रही है इसके जवाब में संयुक्त ब्यापार मंडल ने बंद का आवाहन करने वालों को ही संधे के दाएरे में लाकर खड़ा कर दिया काले तेल के काले खेल की कलाई पिशले दिनों उस वक्त खुल गई जो बाईजी आलोक सिंग ने एक गुप्त सूचना परपरतापुर और टीपे नगर श्यत्र की दो कंपनियों पर छापा पड़वा दिया इस चापे में गणपती पेट्रोकेम और पारस कामिकल फेक्ट्री से दो लाक बीस हजार लीटर मिलावटी पेट्रोल बरामद हुआ यहां से दस लोगों को गिरफ्तार किया गया इन लोगों से पूस्ताच के बाद पुलिस ने मेरट पेट्रोल असोसियेशन के अध्यक्ष राकेश जयन समें तीन अन्य पंपो पर छापा मारा और उन्हें सील कर दिया यह बात दीगा रही कि चंद घंटो बादी पुलिस को बेकपुट पर आते हुए सील को खोलना पड़ा इसकी क्रम में विभाग, प्रशासन और पुलिस ने सोसियेशन सचिव संजी कुमार अगरवाल के कुंडा सिफ ओयल दिपो पर छापा मार कर ऐसा करीब 72,000 लीटर कैरूसीन वहां से बरामत किया जिसका कोई हिसाब किताब नहीं मिल पाया इसके अलावा पेट्रोल विवसाई के एक और चर्चित नाम धनेंदरु जैन भी रडार पर आ गए हैं धनेंदरु जैन के बेटे विशाल जैन के डिपो पेट्रो कैम गोदाम पर छापा मारा गया यहां से 78,500 लीटर अव्या तेल बना मत हुआ गंभीर बात यह रही कि मौके पर धनेंदर जैन और विशाल जैन को भंडारन का वेरिफिकेशन करने के लिए फोन पर बुलाया गया लेकिन दोनों ही प्रशासनिक टीम की कोई परवा नहीं कर रहे जिस पर गोदाम को सील करना पड़ा साथी विशाल जैन के खिलाफ आवश्चिक वस्तु अधिनियम की धारा तीन बटे साथ कम मुकदमा दर्श करा दिया गया है वीच पुलिस ने पेट्रोल कारोबारी संजे कुमार के आवास को भी सील कर दिया शेहर के बड़े कारोबारियों ने एक जुठ होकर इसका विरो मेरट बंद की चितावनी दे डाली संयुक्त वयापार संग की इस चितावनी को व्यापारी वर्ग में ही खासी नाराजगी की रूप में देखा गया क्योंकि वीयपारियों के बीच तेवी से पकड बना रहे संविक्षि वीयपार मंडल के अद्यक्ष पंडित आशुशर्मा ने विगध दिवस कहा कि संग वीयपारियों के हिट के लिए है उनके द्वारा की ज़ा रही काला बजारी के पक्ष में वो कता ही नहीं उतरेगा अगर मिलावट खोरों के समर्थन में मेरड बन किया जाएगा तो वो इसका विरोध करेंगे विश्विद्याले के गेट पर भी आदेश प्रधान की नेत्राजव में मिलावट खोरों का पुतला फूंका जाएगा वियापारीओं के कई गुटों के संग की खिलाफत में उतरने से संयत वियापार संग की इस मामले में खासी किरकिरी हो रही है पेटरोल कारोबारी संजे कुमार की गिरफतारी पर रोक के लिए अगरिम जमानत की याचुकापर आज अदालत ने अपना फैसला सुना दिया जमानत की याचिका पर कल से ही संधे के बादल मंडरा रहे थे लोगों को लग रहा था कि जिस तरह से संजे की घेरबंदी की जो रही है उसे देखते हुए अगरिम जमानत मिलना मुश्किल है लेकिन आज द्रश्य बदला हुआ नजर आया संजे कुमार को आज अगरिम जमान होने के कारण जमानत हो चुकी है जिला प्रिश्वासनी शुरू में इन सभी पर गैंक्स्टर और रासुका की कारवाई की गोश्मा की थी लेकिन ऐसा नहीं किया गया इससे पहले अध्यक्राकेश रैन लवकुषगर्ग अर्जुन और अशोग गुपता ग्रफतारी के वि कारण तेल माफियाओं में हरकंप के हालात हैं बीती राद मुझफर नगर में सुझडू चुंगी के निकट इंडियन ओयल डीलर मैसर्स रगुवीर सरन प्रेम कीर्थी सरन का गोदाम है देराद गोदाम से बड़ी मात्रा में कैरुसीन नाले में पहुँच गया कैरुसीन से लबालब हो गया और कुछ ही देर में तेल ने आग पकड़ी आग की चपेट में कई वहान आकर राख हो गए फायर ब्रिगेट ने बड़ी मशक्कत से आग पर काबू पाया और आब इसके अगले हालात क्या हैं वो बताएंगे अगली खबर में फिलाल मुझे जासब दी पिर से लोटेंगे इस मामले की अपडेट को लेकर चैनल को सब्सक्राइब अब वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा नमस्का